तो गाइज इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं बैकएंड का कोड ऐड कॉन्टैक्ट का। पिछले वीडियो में हम लोग ने बनाया था ये फॉर्म ऐड कॉन्टैक्ट का और काफ़ी आसानी से मैंने आपको फॉर्म बनाना सिखा दिया था। स्टेप बाय स्टेप बूटस्ट्रैप की हेल्प से हम लोग ने फॉर्म को डिज़ाइन किया था। इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा कि आप कितने आसानी से इस बैक इस फॉर्म को बैकएंड में डेटाबेस में सेव कर सकते हो, बहुत ही कम कोड में, बहुत ही आसानी के साथ। एक फ्रेंड फ्रेंड्स एक चीज़ और यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है? ये ये जो फॉर्म है कोई नॉर्मल फॉर्म नहीं है। क्यों नॉर्मल फॉर्म नहीं? क्योंकि इसके पास टेक्स्ट भी है और साथ ही साथ में टेक्स्ट के साथ इसके पास इमेज भी है। दैट मीन्स हमें जो बैकएंड में ले जानी है वो टेक्स्ट के साथ इमेज भी क्या करनी है, स्टोर करनी है। सो आई थिंक आप समझ गए होगे, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है अगर आप इसको नॉर्मली करोगे तो, लेकिन हम लोग यहाँ पे स्प्रिंग की हेल्प से करेंगे तो स्प्रिंग की हेल्प से ये चीज़ बहुत आसान होने वाली है। तो चलते हैं बिना किसी टाइम को वेस्ट किए हुए देखते हैं। अगर अभी तक आपने फॉर्म को डिज़ाइन करना नहीं सीखा है सो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप मेरा पिछला वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि उसमें हमने काफ़ी मतलब अच्छे से समझाया था और क्योंकि कुछ चीज़ें वहाँ पे इंपॉर्टेंट थी, कैसे आप एक्शन दोगे इस फॉर्म का, ये सारी चीज़ें आपको इंपॉर्टेंट थी, तो आप पिछला वीडियो ज़रूर देखें। मैं क्या करूँगा, मैं आपके लिए एक हेल्प कर सकता हूँ, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे सकता हूँ, आप जाके इस सीरीज़ को ज़रूर एक्सेस करिए, काफ़ी चीज़ें आप सीखने वाले हो। चलिए आप स्टार्ट कर देते हैं। तो हम अभी तक फिलहाल तो इसको मिनिमाइज़ कर देते हैं और आ जाते हैं अपने एस टी एस में। और बस एक चीज़ आपको मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँगा। क्या चीज़ दिखाना चाहूँगा, अगर आप यहाँ पे आओ अपने फॉर्म पे, ऐड कॉन्टैक्ट वाले फॉर्म पे, तो यहाँ पे अगर देखो तो इसका जो एक्शन है वो हमारा है user slash process dash contact. That means हमें यहाँ पे एक ऐसा हैंडलर बनाना पड़ेगा जो इस इस वाले हैंडलर इस वाले हैंडलर को फायर, इस वाले यूआरएल को फायर करने पे चल रहा हो। कौन सा? प्रोसेस डैश कॉन्टैक्ट, ठीक है। तो हम लोग चलते हैं और अपने कंट्रोलर में एक ये हैंडलर बना लेते हैं। सबसे पहली चीज, सबसे मतलब मिनिमम रिक्वायरमेंट ये है, ये इसको आप बना लीजिए, उसके बाद आप कुछ करिए, डेटा कैसे ले जाना है वो सब तो दूसरी बात है, ठीक है। तो हम लोग चलते हैं और इस यूआरएल को सिंपली यहाँ से कॉपी कर लो, जिससे कोई कंफ्यूजन ना हो और गलत भी ना हो, ठीक है। बहुत बार गलत हो जाता है तो गलत ना हो। और आ जाते हैं सिंपली अपने कंट्रोलर में और यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, यूज़र कंट्रोलर में, क्योंकि ऑब्वियसली बात है हमें यूज़र भी तो चाहिए, तो हमारा यहाँ से मिल जाएगा यूज़र, यहाँ से हमारा यूज़र मिल जाएगा। एंड देन हम लोग आएंगे और हम लोग यहाँ पे, हम लोग यहाँ एक कमेंट लगा के लिख देंगे processing processing add contact form, contact form, perfect है। और हम लोग एक मेथड बना देते हैं, पब्लिक व्यू रिटर्न कर रहा होगा, व्यू रिटर्न करना होगा, कोई दिक्कत नहीं, नाम देते हैं इसका प्रोसेस प्रोसेस कॉन्टैक्ट, परफेक्ट है। एंड सिंपली हम लोग यहाँ पे मेथड बनाते हैं, रिटर्न कर देते हैं। तो मैं सेम व्यू रिटर्न करूंगा जो मैंने ऊपर करके रखा है, जिससे कि हमारा एग्जैक्टली वही फॉर्म फिर से ओपन हो जाए, जिससे कि हम लोग वहाँ पे कॉन्टैक्ट नया, जैसे हम लोग मैसेज दे पाएँ कि भैया आपका कॉन्टैक्ट सक्सेसफुली ऐड हो चुका है और आप, आप दूसरा कॉन्टैक्ट ऐड कर सकते हो। अगर हम चाहते हैं तो हम अपने व्यू कॉन्टैक्ट पे भी भेज सकते हैं, कोई इशू नहीं, ठीक है। तो सिंपली हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं और यही वाला व्यू दे देते हैं, परफेक्ट है। और मेन चीज़ है यहाँ पे आप यूआरएल, तो यूआरएल बेसिकली हम यहाँ पे पोस्ट मैपिंग होगी, ठीक है। सो गेट मैपिंग मत यूज करिएगा, पोस्ट मैपिंग इसीलिए होगी क्योंकि जो हम डेटा सेंड कर रहे हैं अपने फॉर्म से वो पोस्ट मेथड के रूप में आ रहा है। आप देखोगे यहाँ पे आप अपने कॉन्टैक्ट फॉर्म में आओगे तो यहाँ पे आप देखोगे मेथड क्या है, पोस्ट है। इसीलिए हम लोग अपने हैंडलर में भी मेथड पोस्ट यूज करेंगे, पोस्ट मैपिंग, ठीक है। तो मेथड एचटीटीपी मेथड क्या होगा, पोस्ट यूज हो जाएगा अपने आप। तो आपको एक्सप्लिसिटली बताने की जरूरत नहीं कि भैया आप क्या यूज कर रहे हो, आप पोस्ट मेथड यूज कर रहे हो। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपने पोस्ट मैपिंग एनोटेशन यूज कर लिया। अगर आप रिक्वेस्ट मैपिंग एनोटेशन यूज करोगे तब आपको वहां पे मेथड बताने की जरूरत होगी एक्सप्लिसिटली। चलिए अब हम लोग आ जाते हैं और यहाँ पे यूआरएल स्पेसिफाई कर देते हैं। सो आप यहाँ पे यूआरएल स्पेसिफाई कर सकते हो ब्रैकेट में। तो सबसे पहले तो यूजर होगा ही होगा, और स्लैश करके आप, आप यहाँ पे ऐड ए कॉन्टैक्ट या प्रोसेस कॉन्टैक्ट था, एक बार इसको चेक कर लीजिए, गलत मत करिएगा। यहाँ पे तो हमारा प्रोसेस कॉन्टैक्ट था, तो यही वाला आप यूआरएल यहाँ पे सिंपली पेश करिए, ठीक है। तो ये यूआरएल मैच करना चाहिए आपके फॉर्म के एक्शन से। क्यों? क्योंकि जब आप फॉर्म सबमिट करोगे, सबमिट करोगे तब यहाँ पे इसी यूआरएल पे डेटा जाएगा और इस यूआरएल पे हमारा मेथड मैप्ड है ऑलरेडी। कौन सा मेथड मैप्ड है? ये वाला मेथड मैप्ड है, तो ये वाला चल जाएगा। दैट मीन्स इस वाले मेथड के अंदर आपको पूरा का पूरा फॉर्म का डेटा मिल जाएगा, बहुत आसानी से मिल जाएगा। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कितने आसानी से आपको डेटा मिल जाएगा, ठीक है। अब आपको कुछ नहीं करना, अब देखो ध्यान से आपको क्या करना है, क्योंकि वो, वो जो डेटा है फॉर्म, वो जो फॉर्म है उसके अंदर जो डेटा है वो हमारे कॉन्टैक्ट एंटिटी का है, कॉन्टैक्ट ऑब्जेक्ट का है, और वो सारे फील्ड हमने मैप करके रखे हैं ऑलरेडी। जो हमारे कॉन्टैक्ट क्लास के अंदर जो फील्ड्स थी वो हमारे फॉर्म के अंदर भी वही फील्ड के नाम हमने सेम रखे हैं। तो अगर मैं यहाँ पे आके सिंपली यूज कर लूँ model attribute at the rate model attribute, और मैं यहाँ पे यूज कर लूँ कॉन्टैक्ट, और कॉन्टैक्ट के अंदर सिंपली हम लोग वेरिएबल कॉन्टैक्ट ले रहे हैं। और अगर आप देखो तो <clears throat> हम लोग, हम लोगों ने यहाँ पे सिंपली ऑब्जेक्ट का नाम क्या लिया था भाई, ऊपर देखो फॉर्म में, फॉर्म में ऑब्जेक्ट कॉन्टैक्ट लिया था। सो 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 आप सिंपली ऐसा भी रख सकते हो, डेटा आ जाएगा, कॉन्टैक्ट का डेटा आ जाएगा, दैट्स इट. आपने इतना कर दिया, सो इस कॉन्टैक्ट में सारे वो वाली फील्ड अपने आप आ जाएंगी जो फील्ड्स, जो फील्ड के नाम आप यहाँ से मैच होंगे। जैसे एग्जांपल आप देखिए, यहाँ पे जो आपने इनपुट लिया था उसका जो नेम रखा था, फर्स्ट नेम रखा है F I R S T, first name, ठीक है, फर्स्ट नेम रखा है। सो अगर सॉरी इसका ये तो आईडी है, कोई दिक्कत नहीं, इसका हाँ इसका जो नाम रखा है वो नेम रखा है। और आप अगर देखो यहाँ पे आपके कॉन्टैक्ट क्लास का भी यहाँ पे नाम मैच कर जाएगा, तो उस फील्ड का डेटा इसमें ऑटोमेटिकली आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह सबका होगा। यहाँ पे आपने जो सेकंड नेम का नाम रखा है वो सेकंड नेम रखा है, वही चीज आपने यहाँ पे आ, मैच करेगा इस वाले फील्ड से, तो उस वाले फील्ड का जो भी वेरिएबल होगा इस कॉन्टैक्ट ऑब्जेक्ट के इस वाले फील्ड में आ जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ। आप इतना करने के बाद आप एक बार ट्राई, ड्राई रन जरूर करिए, या तो <coughs> एक बार टेस्ट करिए उसको कि भैया आ रहा है डेटा कि नहीं आ रहा है, तभी आप चीजें समझ पाओगे, ठीक है। तो हम लोग आ जाते हैं अपने कंट्रोलर में और सिंपली हम इस कॉन्टैक्ट ऑब्जेक्ट को प्रिंट कर देते हैं। तो हम लोग सिंपली क्या करेंगे, कॉन्टैक्ट ऑब्जेक्ट को प्रिंट करेंगे, लिखेंगे एस आउट, और मैं यहाँ पे लिखूंगा डेटा और डेटा और सिंपली हम लोग अपना कॉन्टैक्ट ऑब्जेक्ट प्रिंट कर देंगे। अब देख लीजिए कॉन्टैक्ट ऑब्जेक्ट जब प्रिंट करोगे तो कॉन्टैक्ट का टू स्ट्रिंग मेथड चलेगा, तो ऑब्वियस सी बात है टू स्ट्रिंग मेथड होना चाहिए। तो एक बार हम लोग देख लेते हैं कॉन्टैक्ट ऑब्जेक्ट में टू स्ट्रिंग मेथड है क्या क्लास में यहाँ पे। सो अगर टू स्ट्रिंग नहीं है सो आप इसको क्रिएट कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे आइए और चलिए सोर्स में generate to string, generate to string कहाँ गया भैया, एंड आप सेलेक्ट ऑल कर लीजिए एंड जनरेट कर दीजिए, दैट्स इट, ठीक है। अब ये टू स्ट्रिंग मेथड चल जाएगा, दैट मीन्स क्या क्या प्रिंट हो जाएगा। जैसे आपने कॉन्टैक्ट प्रिंट किया आईडी प्रिंट हो जाएगी, नेम प्रिंट हो जाएगा, सब कुछ प्रिंट हो जाएगा। आईडी तो फिलहाल बाय डिफॉल्ट जीरो होगी, बाकी सारी डेटा यहाँ पे आ जाएगा। अब मैं एक बार आपको सबमिट करके दिखाता हूँ ये चीज़ें आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं, ठीक है। सो हम लोग आ जाते हैं अपने ब्राउजर पे एंड एक बार रिफ्रेश मार लेते हैं एंड हम लोग फिर से लॉग इन कर लेते हैं A B C and simply submit मार देते हैं, परफेक्ट है। और यहाँ पे हम लोग अपना डेटा फिल करते हैं, तो हम यहाँ पे डेटा फिल कर देते हैं, durgesh, durgesh, फ़ोन नंबर कुछ दे देते हैं, ईमेल भी देते हैं test at the rate Gmail dot com and simply work में देते हैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर, ठीक है। एंड डिस्क्रिप्शन में लिख देते हैं I am a Java programmer, programmer, perfect है। और आप इमेज भी ले लो, कोई कोई दिक्कत नहीं, आप इमेज ले सकते हो, फिलहाल तो ऐसा ही कोई ले लो क्योंकि हम लोग टेस्टिंग कर रहे हैं। सो आप डाउनलोडिंग, डाउनलोड से कोई यहाँ पे इमेज आप उठा लो एंड सिंपली सेव कर दो। सो आप देखो ये कुछ एरर दे रहा है, अब आपको कोई दिक्कत, कोई भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये सिंपली फाइल साइज लिमिट दे रहा है, फाइल साइज का लिमिट दे रहा है, दैट मीन्स आपका फाइल है वो लिमिट से बाहर जा रहा है। तो इस, इस चीज़ को आप क्या कर सकते, या तो अभी टेस्ट करने के लिए छोटी फाइल सेलेक्ट कर लो, या तो आप इस लिमिट को हटा दो। तो इस लिमिट को हटाएंगे कैसे, ये चीज़ मैं आपको सिखाता हूँ, ठीक है। सिंपली आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे आ जाना है अपने कॉन्फ़िग फाइल में। तो कॉन्फ़िग मिलेगी आपको एप्लीकेशन डॉट प्रॉपर्टीज़, और अगर आप एप्लीकेशन डॉट प्रॉपर्टीज़ में यहाँ पे सिंपली आ जाते हो तो आपको वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगे, ठीक है। जहाँ पे आप क्या कर सकते हो, स्पेसिफाई कर सकते हो कि भैया हमारी फाइल साइज क्या है, और भी तमाम चीज़ें स्पेसिफाई कर सकते हो। ये चीज़ आप क्या कर सकते हो, नेट वगैरह से भी देख सकते हो कि भैया फाइल साइज कैसे कैसे बढ़ाएं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल आप गूगल पे आ जाओ और यहाँ पे आप सर्च कर लो, यहाँ पे आप सर्च कर लो Spring Boot file upload file size, ठीक है, फाइल साइज या फाइल साइज लिमिट कर दो, ठीक है, फाइल साइज लिमिट कर दो। अब यहाँ पे बहुत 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 सारी वेबसाइट्स ओपन होंगी, आप सिंपली यहाँ पे गेटिंग स्टार्टेड पे जाओ, सॉरी गेटिंग स्टार्टेड ये कौन सी वेबसाइट है भैया, ये वेबसाइट है स्प्रिंग डॉट आई ओ, यहाँ से भी देख सकते हो, यहाँ पे भी आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। या फिर आप यहाँ पे max limit of multi part file in Spring Boot ये भी देख सकते हो। तो मैं रिकमेंड करूंगा आप स्टैक ओवरफ्लो सबसे बढ़िया वेबसाइट आप ओपन करो, आपको यहाँ पे सिंपली आपके क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। ये है वैलिड तरीका, क्योंकि बार बार आपको कोई चीज़ सिखाने नहीं आएगा। कोई प्रॉब्लम आती है तो आप खुद से उसको क्या करो, खुद से उसको सॉल्व करो। सो आप यहाँ आओगे तो आपको देखो कुछ ऑप्शंस मिल जाएंगे। अगर आप स्प्रिंग बूट 2.0 यूज कर रहे हो तो आप यूज कर लो मैक्स फाइल साइज, ठीक है, मैक्स फाइल रिक्वेस्ट साइज, ये चीज़ यूज कर सकते हो।
It seems that setting minus one make infinite. अच्छा, अगर आप माइनस वन सेट कर दोगे तो ये बता रहे हैं कि भैया इनफाइनाइट हो जाएगा, बट अगर आप दस एम बी बारह एम बी रखना चाह रहे हो तो रख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आपको यूज़ करना है multipart spring dot servlet dot multipart dot max file size, और ये दोनों रखना है। तो मैं सिंपली यहाँ पे आऊँगा, इसको कॉपी कर लूँगा और अपने इसमें आ जाऊँगा एंड सिंपली हम लोग क्या कर लेंगे, यहाँ पे आ जाएंगे, इसको पेस्ट कर देंगे and minus one minus one infinite file size आ जाएगी आपके पास, ठीक है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे टेन एम बी लिखना है तो आप टेन एम बी कर सकते हो, एम बी कर सकते हो, तो टेन एम बी की फाइल साइज हो जाएगी। एंड मैक्स रिक्वेस्ट साइज भी आप इसको भी टेन एम बी कर सकते हो। बट आप ध्यान से देखो, यहाँ पे देखो तो ये कह रहे हैं कि it seems that setting minus one will make it for infinite file size. तो अगर माइनस वन रखोगे तो इनफाइनाइट फाइल साइज इनके अकॉर्डिंग हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। अब लोग फिर से क्या करते हैं, अपने फाइल को एग्जैक्टली आते हैं और यहाँ पे सबमिट करने का ट्राई करते हैं, ठीक है। सो हम लोग फिर से आएंगे एंड ट्राई करेंगे। सो आप देखोगे साइन साइन आउट हो गया, तो एक बार हम लोग क्या करते हैं, एक बार फिर से साइन इन कर लेते हैं, ठीक है। सो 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 हम लोग एक बार आ जाते हैं होम पेज पे आ जाते हैं, यूज़र इंडेक्स पे, एंड हम लोग ऐड कॉन्टैक्ट पे आ जाते हैं, फिल करते हैं, कुछ कुछ फिल कर देते हैं एंड ईमेल में ईमेल में डाल देते हैं test test at the rate Gmail dot com and work में हम लोग सॉफ्टवेयर इंजीनियर डाल देते हैं एंड ऐसे कुछ यहाँ पे फिल कर देते हैं। और फाइल ज़रूर, फाइल साइज ज़रूर उठाइए यहाँ पे, ठीक है, एंड सिर्फ सेव कर दीजिए। सो आप देखोगे यहाँ पे क्या आ रहा है, एज uh, कुछ एरर आ रही, क्या एरर आ रही ध्यान से देखिए, आप यहाँ पे आ जाइए, ठीक है। एक बार हम लोग इस चीज़ को यूआरएल को कॉपी कर लेते हैं एंड एक बार हम अपने कंट्रोलर में यूआरएल को चेक कर लेते हैं, ठीक है। सो ऑब्वियस बात है हम लोग का यूआरएल गलत हो गया। क्या यूआरएल गलत हो गया, हमें यूज़र नहीं लिखना है यहाँ पे, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग यहाँ पे यूज़र लिख चुके हैं अपने क्लास पे, तो दो बार यूज़र यूज़र हो गया। तो ये देखिएगा आपका यूआरएल गलत हो रहा है कि सही हो रहा है, ये चीज़ याद रखिएगा। तो हम लोग यहाँ से यूआरएल हटा देंगे, देन सेव कर देंगे and then try to refresh करेंगे। एक बार साइन आउट हो जाएगा, ऑब्वियस बात है, ठीक है। सो हम लोग एक बार फिर साइन इन मारेंगे, ठीक है, साइन इन मारेंगे एंड फिर से हम लोग क्या करेंगे, अपना डेटा सबमिट करेंगे, ठीक है। सो फ़ोन नंबर को एंटर मार देते हैं एंड अपना ईमेल आईडी कुछ मार देते हैं एंड ईमेल आईडी कुछ मार देते हैं और यहाँ पे सॉफ्टवेयर इंजीनियर कुछ मार देते हैं and I am Java programmer मार देते हैं एंड सिंपली उतनी ही साइज़ की फ़ोटो हम लोग ले लेंगे, ठीक है। सो वही वाली फ़ोटो ले लेते हैं भैया कार वार की एंड देन सबमिट कर देते हैं। आप देखोगे फिर से उसी पेज पे आ गए, इसका मतलब सब कुछ सही हुआ है। और अगर आप यहाँ पे चेक करते हो, क्या चेक करते हो आप, अपना कंसोल चेक करते हो, सो आपको कुछ डेटा मिलेगा। आप देखोगे यहाँ पे डेटा में मिला आपको कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट आईडी जीरो मिल गई है एंड साथ ही साथ में कॉन्टैक्ट आईडी जीरो के बाद आप देखोगे तो आपको नेम durgesh मिल गया, सेकंड नेम durgesh मिल गया, वर्क में आपको सॉफ्टवेयर इंजीनियर मिल गया एंड टेस्ट में आपको ईमेल में आपको test at the rate Gmail dot com मिल गया, फ़ोन में आपका फ़ोन मिल गया, इमेज अभी नल मिली है, इमेज आपको एक्सप्लिसिटली सेट करना होगा, वो हम लोग कर देंगे। एंड डिस्क्रिप्शन में हमें जावा प्रोग्रामर मिल गया एंड यूज़र यूज़र में नल है। ये यूज़र क्या चीज़ है भाई? यूज़र आप देख सकते हो यूज़र में नल आ रहा है। सो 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 ऑब्वियसली बात है, ये कॉन्टैक्ट किस यूज़र को बिलोंग कर रहा है, वो जीरो है, कोई वो नल है, कोई दिक्कत नहीं। सो, जो जो रिक्वायर्ड डेटा है इमेज को छोड़ के वो सब कुछ मिल चुका है परफेक्टली। अब हम लोग इसको सेव करते हैं तो सेव करना बहुत ही बहुत ईजी है। आपको आपको सिंपली एक कॉन्टैक्ट रिपोजिटरी बनाना है एंड देन फाइनली उसको सेव कर देना है। तो सिंपली इसको सेव कैसे करेंगे, ध्यान से देखिए। इस कॉन्टैक्ट को सेव करने का एक जुगाड़ है। क्या जुगाड़ है, ध्यान से देखिए। एक चीज़ यहाँ पे है, बेसिकली ये कॉन्टैक्ट किसी ना किसी यूज़र का होगा। दैट मीन्स जो बंदा ऐड कर रहा होगा उसी यूज़र के पास ये कॉन्टैक्ट जाएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली आप देखो यहाँ पे उस यूज़र की सबसे पहले आप डिटेल निकालिए। वो यूज़र की डिटेल आप कैसे निकाल सकते थे? उस यूज़र की डिटेल आपको यहाँ से प्रिंसिपल से मिल जाएगी। तो हम कहेंगे प्रिंसिपल एंड प्रिंसिपल, और बेसिकली मुझे आपको यूज़र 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 नेम मिल जाएगा। तो हम कहेंगे प्रिंसिपल डॉट गेट नेम, आपको यूज़र नेम सिंपली मिल जाएगा। वो बंदा जो लॉग्ड इन है और उसी का ये कॉन्टैक्ट होगा, ऑब्वियसली बात है। तो यहाँ पे आपको नेम मिल गया। अब आप क्या कर सकते हो, this dot user repository dot get user by user name, और आप यहाँ पे अपना नेम पास कर दीजिए। ऑब्वियसली बात आपको वो यूजर मिल जाएगा। कौन सा यूजर मिल जाएगा? जिस यूजर का ये कॉन्टैक्ट होगा, मतलब जो यूजर ये कॉन्टैक्ट ऐड कर रहा होगा। तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे यूजर, ठीक है। अब बेसिकली मैं क्या करूंगा, इस यूजर के पास एक लिस्ट होगी कॉन्टैक्ट की, उसी कॉन्टैक्ट में हम लोग इसको ऐड करेंगे। ध्यान से देखिए, उसी कॉन्टैक्ट में हम लोग इसको ऐड कर देंगे। देखिए हम लोग कहेंगे user dot get contacts dot add, और अपना कॉन्टैक्ट सिंपली ऐड कर देंगे, अपना कॉन्टैक्ट ऐड कर देंगे। फिलहाल अभी हम लोग इमेज को नहीं देख रहे हैं, अभी हम लोग सिंपली नॉर्मल कॉन्टैक्ट्स को ऐड कर रहे हैं, ठीक है। तो ये इसके पास कॉन्टैक्ट आ जाएगा एंड परफेक्टली दैट्स इट. इसके पास कॉन्टैक्ट आ, आ जाएगा। अब इस, अब आप क्या कर सकते हो, इसको अपडेट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। अब आप सिंपली क्या करो, अब आप simply this dot user repository dot save कर दो एंड फिर से आप कॉन्टैक्ट को यहाँ सिंपली सेव कर दो, दैट्स इट. अपने आप से क्या कर देगा ये कॉन्टैक्ट नहीं, आप यूजर को सेव कर दो, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है यूजर के पास अपडेटेड कॉन्टैक्ट्स हैं एंड जब यूजर आप सेव कर दोगे तो ऑब्वियसली बात वो यूजर तो है ही है डेटाबेस में, तो वो क्या करेगा, वो अपने डिटेल को अपडेट कर देगा। दैट मीन जो आपने कॉन्टैक्ट्स यहाँ पे ऐड किए लिस्ट में, वो कॉन्टैक्ट्स को भी सिंपली ऐड कर देगा। इतना करने के बाद सिंपली हम लोग एक यहाँ पे मैसेज दे देते हैं कि भैया कॉन्टैक्ट ऐड हुआ है कि नहीं ऐड हुआ। तो हम लिख देते हैं एस आउट और लिख देते हैं यहाँ पे added to database, added to database. Simply आप एक कॉन्टैक्ट रिपोजिटरी अलग से बना सकते थे, कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है। बट यहाँ पे हम लोगों ने यूजर से ही सेट कर दिया, कोई दिक्कत नहीं। अगर कॉन्टैक्ट रिपोजिटरी बनाते तब भी आपको कॉन्टैक्ट के पास यूजर सेट करना पड़ता है, देन कॉन्टैक्ट को सेव करना पड़ता है। यहाँ पे हम लोग ने यूजर निकाला एंड यूजर के अंदर ही कॉन्टैक्ट कर दिया, कॉन्टैक्ट को ऐड कर दिया लिस्ट में एंड देन हम लोग यूजर को अपडेट कर दिया, दैट्स इट. जैसे यूजर अपडेट हुआ, यूजर के कॉन्टैक्ट्स भी क्या हो जाएंगे, सारे अपडेट हो जाएंगे। तो सिंपल सा एक तरीका था। अब हम लोग देखते हैं सबसे पहले चल रहा है कि नहीं चल रहा है, देन हम लोग इसके अंदर ट्राई कैच भी लगा देंगे, कोई दिक्कत है तो कैच एक्सेप्शन चल जाए, एक्सेप्शन आ जाए। तो हम लोग इसको सेव करके एक बार हम लोग क्या करते हैं, फायर अप करते हैं, देखते हैं ये चीज़ें चल रही हैं कि नहीं चल रही। तो हम लोग आ जाते हैं अपने ब्राउजर में, सॉरी सॉरी सॉरी, हम लोग अपने ब्राउजर में आ जाते हैं एंड ब्राउजर में हम लोग एक बार रिफ्रेश कर लेंगे डेटा। सो हम लोग एक होम पे चले जाते हैं एंड देन हम लोग को लॉगिन करना होगा, ऑब्वियसली बात है, एंड लॉगिन कर लेते हैं एंड ऐड कॉन्टैक्ट्स पे आ जाते हैं एंड अपना कॉन्टैक्ट ऐड करते हैं।
ठीक है, कुछ डाल देते हैं, ईमेल आईडी अपनी डाल देते हैं, वर्क डाल देते हैं and I am Java programmer and photo आप सेलेक्ट कर लो। हालांकि फोटो की प्रोसेसिंग अभी इस वीडियो में नहीं कर रहे, बट हम लोग आने वाले अपकमिंग वीडियोस में, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फोटो की प्रोसेसिंग करेंगे, सेव करेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं इसको छोड़ देंगे एंड देन सेव करेंगे। एंड देन हम लोग यहाँ पे आते हैं। सो अगर हम लोग आते हैं यहाँ पे और देखते हैं तो यहाँ पे आप देखो पूरा कॉन्टैक्ट आया, तो आईडी तो अपने आप आ गई होगी, नेम आ गया, ठीक है। उसके बाद second name, work, email and phone भी आ गया, मतलब जितनी रिक्वायर्ड डिटेल आ गई और डेटा आपका ऐड भी हो गया डेटाबेस में। एक बार डेटाबेस चेक करना होगा, एक बार डेटाबेस चेक करना होगा कि डेटा आया है कि नहीं आया है। तो हम लोग सिंपली आ जाते हैं अपने यहाँ पे वर्क बेंच ओपन कर लेते हैं एंड वर्क बेंच में हम लोग सिंपली यहाँ पे आ जाएंगे अपने माइस्क्यूएल में और यहाँ पे हम लोग, हम लोग अपने Smart Contact में टेबल्स में चलेंगे एंड कॉन्टैक्ट अगर चेक करेंगे सो आप देखोगे यहाँ पे I am a Java programmer, test and image तो आई नहीं है, durgesh आ गया है एंड आपका फ़ोन नंबर आ गया एंड आपका सेकेंड नेम आ गया, ये आ गया एंड यूज़र आईडी नहीं है भाई, यूज़र आईडी नहीं आई तो ये तो इंपॉर्टेंट था, यूज़र आईडी इंपॉर्टेंट था, तो इसका भी हम लोग फिक्स कर देते हैं, ठीक है। हम लोग यहाँ पे एक बार डिलीट रो कर देते हैं, ठीक है। सो हम लोग दोनों रोज़ मैंने डिलीट कर दिए, तो ये इसीलिए नहीं आई क्योंकि हम लोग ने कॉन्टैक्ट के पास यूज़र नहीं सेट किया, तो बाई डायरेक्शनल मैपिंग थी। तो हम लोग सिंपली यहाँ पे, ठीक है, हम लोग क्या करेंगे, get contact, get user dot get contacts dot contact को ऐड करने से पहले हम लोग क्या करेंगे, अपने कॉन्टैक्ट्स डॉट सेट यूजर कर देंगे और यूजर कर देंगे, ठीक है। तो बेसिकली बाय डायरेक्शनल मैपिंग थी, यूजर को देना था कॉन्टैक्ट और कॉन्टैक्ट को देना था यूजर, तो कॉन्टैक्ट में मैंने सेट यूजर किया यूजर एंड यूजर से मैंने कॉन्टैक्ट्स निकाले और उस पर कॉन्टैक्ट, उस लिस्ट में कॉन्टैक्ट ऐड कर दिया। तो ये दोनों लाइन इंपॉर्टेंट है, कॉन्टैक्ट को आपको यूजर देना है और, और यूजर के कॉन्टैक्ट लिस्ट में ये वाला कॉन्टैक्ट ऐड करना है। तो देखो कॉन्टैक्ट को यूजर कैसे देंगे, कॉन्टैक्ट डॉट सेट यूजर, अपना यूजर पास कर दिया, परफेक्ट है। यूजर डॉट गेट कॉन्टैक्ट जब करेंगे तो लिस्ट आ जाएगी एंड डॉट ऐड कर देंगे तो उस लिस्ट में आपका कॉन्टैक्ट ऐड हो जाएगा, सिंपल। एक बार हम इसको सेव करके एंड देन हम लोग फिर से ट्राई करेंगे, देखेंगे यूजर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो सिंपली लॉग आउट तो होना ही होना है, ठीक है। सो हम लोग tab A B C and simply add contacts पे आ जाते हैं एंड फिर से हम लोग ऐड करते हैं, निक नेम डाल देते हैं, डाल देते हैं पिंकू। वैसे पिंकू मेरा निक नेम नहीं है, ठीक है, बट मैंने ऐसे डाल दिया। एंड ईमेल में हम लोग अपनी ईमेल ही ट्राई करेंगे एंड सॉफ्टवेयर इंजीनियर ट्राई करेंगे एंड यहाँ पे लिख देंगे I am Java programmer, programmer perfect है। एंड हम लोग इमेज सेलेक्ट कर लेंगे एंड देन इमेज सेलेक्ट करने के बाद हम लोग सिंपली क्या करेंगे, सेव कर देंगे। और यहाँ पे फिर से कोई दिक्कत आ रही है, देखते हैं कोई। तो यहाँ पे ये टू स्ट्रिंग मेथड कुछ गड़बड़ कर रहा है, पता नहीं कुछ गड़बड़ का स्टैक ओवरफ्लो की कुछ प्रॉब्लम आ रही है। सो, आप यहाँ पे देखोगे तो स्टैक ओवरफ्लो कुछ प्रॉब्लम कर रहा है। देखिए Java dot lang dot stack overflow no message available.
तो बेसिकली अगर इसको कमेंट कर देते हैं थोड़ी देर के लिए तो हमारा परफेक्टली काम चलेगा। ऐसा क्यों आ रहा है मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। सो अभी फ़िलहाल में हम लोग लॉग आउट हो जाते हैं और सिंपली मैंने टू स्ट्रिंग मेथड को हटा दिया है थोड़ी देर के लिए, ठीक है। आप देखोगे परफेक्टली काम हो रहा है। स्ट्रिंग मेथड को मैंने बस यहाँ से हटा दिया और सिंपली अगर हम लोग डालते हैं यहाँ पे अपना पिंकू एंड हम लोग सिंपली अपना फ़ोन नंबर डाल देते हैं कुछ एंड अपना ईमेल एड्रेस डाल देते हैं एंड हम लोग अपना वर्क डाल देते हैं and I am Java programmer programmer and simply हम लोग यहाँ यहाँ पे अपनी इमेज को सेलेक्ट कर लेते हैं। सो इमेज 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 कोई भी इमेज ले लो, कोई दिक्कत नहीं, सेव कर देते हैं। सो आप देखोगे यहाँ पे आई थिंक सब कुछ परफेक्टली हो गया। और नीचे आ जाते हैं, नीचे आ जाते हैं, देखते हैं, ठीक है, ठीक है, और आ जाते हैं अपना चेक करते हैं यहाँ पे एक बार अपने कॉन्टैक्ट को हम लोग देखते हैं। सो आप देखोगे यहाँ पे आ, आ गया है ऑलरेडी। आप देखोगे यहाँ पे सिंपली हमारा डेटा आ चुका है। एक डेटा अभी पहले का था, तो अगर एक डेटा हटा दो तो बेसिकली ऑब्वियसली बात है ये दोनों कॉन्टैक्ट्स अलग अलग हैं, तो बेसिकली दोनों ऐड तो हो गए बट ये कॉन्टैक्ट अलग अलग है, एक की आईडी टेन है, एक की आईडी इलेवन है। सो आप ये चीज़ समझ पा रहे होगे, ठीक है, कि आप कितने भी कॉन्टैक्ट ऐड कर सकते हो। मेन चीज़ मैं दिखाना चाह रहा हूँ, आपकी यूज़र आईडी भी यहाँ पे आ गई। अगर फिर से ऐड करना चाह रहे हो, सपोज ये दोनों हम लोग हटा देते हैं, ठीक है, ये दोनों हम लोग यहाँ से सेलेक्ट कर लिया, ये ये और शिफ्ट दबा के ये भी कंट्रोल दबा के ये भी सेलेक्ट कर लो एंड देन डिलीट कर दो एंड देन अप्लाई कर दो। तो अभी राम के पास कोई कॉन्टैक्ट नहीं है, आप रिफ्रेश कर दो। देन ये क्या कर सकता है, ये इसको ऐड कर सकता है। सो ऐड कॉन्टैक्ट में आएगा। सपोज ये कॉन्टैक्ट ऐड कर रहा है राम, ये कॉन्टैक्ट ऐड कर रहा है करण, तो इसने क्या किया, हाँ, इसने ऐड कर दिया अपना करण। तो बस एक second, Karan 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 Singh Singh and nick name है करण एंड फ़ोन नंबर है one two three four five six seven eight and email में इसने डाल दिया Karan at the rate Gmail dot com, Gmail dot com and उसने वर्क में डाल दिया software engineer, he lives in Delhi and इसने एक फ़ोटो इसकी सेलेक्ट कर ली, ठीक है, चलो ये फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया एंड देन सिंपली सेव कर दिया। सो आप देखोगे परफेक्टली आपका यहाँ तो ऐड हो गया होगा, कोई दिक्कत नहीं, इसको क्लियर कर देते हैं। एंड हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं अपने डेटाबेस में एंड चेक करते हैं, रिफ्रेश करते हैं। सो आप देखोगे ट्वेल्व इसकी आईडी आ गई, he lives in Delhi, Karan and image में नल है क्योंकि इमेज की अभी हम लोगों ने कोई काम किया नहीं है। एंड फिर नेम में देखिए करण सिंह आ गया, फ़ोन में इसका फ़ोन आ गया, सेकंड में सेकंड नेम आ गया, सॉफ्टवेयर इंजीनियर आ गया एंड यूज़र आईडी, किस यूज़र का ये कॉन्टैक्ट है ये आ गया। अगर वो चाहता है भैया किरण को भी ऐड करना, तो वो क्या कर सकता है, किरण को भी ऐड कर सकता है, किरण हाँ, लांबा, ठीक है, एंड किरण या ऐसे डाल सकते हैं नीता एंड फ़ोन नंबर में भी कुछ डाल सकते हैं Anita at the rate Gmail dot com, wife and लिख देते हैं नथिंग, कोई भी डिटेल नहीं इसके पास। एंड एक पिक्चर सेलेक्ट कर लेते हैं सिंपल सी। तो चलो भैया पिक्चर सेलेक्ट कर लेते हैं एंड देन हम लोग सेव कर देते हैं। सिंपली आप देखोगे और आपका यहाँ पे रिफ्रेश करने पे देखो थर्टीन आ गया, नथिंग, एंड ईमेल आ गया, इमेज है ही नहीं कुछ अभी, इमेज का यूआरएल। एंड सिंपली नेम में, नेम में क्या आ गया, इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। नेम में आ गया Kiran Lamba and phone number and second name में आ गया हाउस वाइफ आ गया। एंड किस यूज़र ने ऐड किया, एट ने, मतलब ये कॉन्टैक्ट भी एट का है, ये कॉन्टैक्ट भी एट का है। अगर किसी कोई और ऐड करेगा तो उसका यूज़र आईडी इस तरफ आ जाए। सो आई थिंक आप ये चीज़ समझ पा रहे होगे और आपने प्रोसेसिंग कर लिया है इस फॉर्म की। अब इसका वैलिडेशन करना आपकी जिम्मेदारी है, क्योंकि इसका वैलिडेशन करना आपका काम है, क्योंकि हमने आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन में भी क्या कराया था, रजिस्ट्रेशन में भी, साइन अप में भी वैलिडेशन आपका करवाया था। तो ये चीज़ याद रखिए कि वो वैलिडेशन हर जगह चलेगा, तो एग्जैक्टली वही वैलिडेशन आपको यहाँ पे भी करना है, इस जगह पे भी आपको वही वैलिडेशन यहाँ पे करना है ऐड कॉन्टैक्ट्स पे अपने। तो वो आप वैलिडेशन के लिए नेक्स्ट वीडियो में हम आपको इमेज प्रोसेस प्रोसेस करना सिखाएंगे, कैसे हम लोग इमेज को अपने फोल्डर में सेव करेंगे और इसके बाद हम लोग यहाँ पे उस इमेज का यूआरएल इस वाले फील्ड में लाएंगे। इस वीडियो के लिए इतना रखते हैं, काफ़ी लंबी वीडियो हो गई, इसको दो, दो बार देखिए, तीन बार देखिए वीडियो, लेकिन काफ़ी अच्छी वीडियो है। सो आप इसको देखिए और समझिए, क्योंकि ये चीज़ आगे वाली वीडियो में भी आपको ज़रूरत पड़ेंगी। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो को लाइक लाइक और शेयर नहीं किया तो ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। Bye bye.